दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आपके पास सैमसंग का फ़ोन है और आप अपने सैमसंग के कीबोर्ड में अगर आप voice typing करना चाहते हैं तो अगर आपको यहाँ पर mic शो नहीं होता है आपके कीबोर्ड में, जहाँ पर आप क्लिक करके आप voice typing कर पाएँ, जैसे कि अगर आपने सेटिंग में जाकर या आप कहीं पर भी जाकर अपना सर्च करना चाहते हैं, कुछ भी आप बोलकर लिखना चाहते हैं, जैसे मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ तो हमारे सामने यहाँ पर हमें कीबोर्ड शो नहीं होता है। जब आप कीबोर्ड में देखेंगे तो यहाँ पर आपको voice typing नहीं शो होता है, आपको mic शो नहीं होता है। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करेंगे और अपने सैमसंग के फ़ोन में आप कैसे कीबोर्ड अपना इनेबल करेंगे कीबोर्ड में voice typing, तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने सैमसंग के फ़ोन में आपको सेटिंग को ओपन करना होगा। जब आप यहाँ पर सेटिंग को ओपन करते हैं इस तरीके से आपका सेटिंग ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको नीचे आना है, नहीं तो आपको यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है कीबोर्ड। तो हम यहाँ पर कीबोर्ड सर्च करेंगे, हमारे सामने आ जाएगा कीबोर्ड लिस्ट एंड डिफॉल्ट। सबसे ऊपर आप इस पर क्लिक करेंगे ये मिल जाएगा। जब आप इस पर क्लिक करते हैं उसके बाद आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कीबोर्ड लिस्ट एंड डिफॉल्ट, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं अब यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके फ़ोन में जो आपका गूगल का voice typing होता है वो आपका बंद होगा। तो आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करके इसे आपको यहाँ से इनेबल कर देना है और नीचे आपको मिल जाएगा, इसे भी आपको यहाँ से इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आपको अपने गूगल voice typing जहाँ पर लिखा हुआ है उस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपका आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको मिल जाता है ये से आप इसे यहाँ पर इनेबल कर देंगे, बैक आ जाएंगे। उसके बाद आपको ऊपर वाले पर मिल जाता है गूगल voice typing, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरीके से पेज यहाँ पर आ जाता है। अब यहाँ पर भी आपको ये सेटिंग मिल जाएगा और इस सेटिंग को यहाँ से इनेबल कर देना है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। जब आप यहाँ से बैक आ जाते हैं, बैक आने के बाद अब आप अपने कीबोर्ड में देखेंगे तो आपका mic आपके कीबोर्ड में आ जाएगा। जैसे कि हम अपना कीबोर्ड यहाँ पर ओपन करेंगे तो अब यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको सेटिंग के बगल में आपको एक mic का ऑप्शन मिल चुका है। अब यहाँ पर आप mic पर क्लिक करेंगे होगा, जो हम यहाँ पर बोल रहे हैं वही हमारा टाइप हो रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप अपने सैमसंग के फ़ोन में अपने कीबोर्ड के अंदर आप बड़ी ही आसानी से अपना यहाँ पर voice typing इनेबल कर पाएंगे, जो आपको यहाँ पर mic देखने को मिल जाता है। तो मैं आशा करूंगा आज का वीडियो देखने के बाद आपको पता चल गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।